आइए दोस्तों, आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों के साथ चर्चा करते हैं कि अगर आप f&O को अपने बंद करना चाहते हैं Groww एप्लीकेशन में तो आप उसे कैसे कर सकते हैं। देखिए, f&O activation कैसे करते हैं ये तो एक अलग बात है, लेकिन वहीं f&O अगर कोई डीएक्टिवेट करना चाहे तो उसका भी एक प्रोसेस है। बहुत सारे लोग जो f&O में ट्रेड करते हैं और उन्हें f&O रास नहीं आता या फिर उन्हें f&O में मज़ा नहीं आता, तो वो चाहते हैं कि हमें f&O का जो ट्रेडिंग है उसे हम डीएक्टिवेट कर दें। तो आप उसे कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम डिटेल में समझते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने Groww के एप्लीकेशन में आ जाना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम Groww के एप्लीकेशन में आ चुके हैं और उसके बाद यहीं पर आपको देखने को मिलेगा प्रोडक्ट्स एंड टूल्स। यहाँ पर आप ऑप्शन देखेंगे f&O का, इंट्राडे का, आईपीओ का, ऑल स्टॉक्स का। तो ऑल स्टॉक्स वगैरह इन सब चीज़ों को आपको नहीं देखना है, आपको f&O से मतलब है। आप f&O वाले इस सेक्शन पे जो है क्लिक करेंगे और जैसे ही आप इस सेक्शन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर f&O से रिलेटेड ट्रेडिंग्स वगैरह देखने को मिलती हैं। लेकिन अभी हमें क्या करना है, अभी हमें इस f&O के सेक्शन को डिलीट करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको ये जो प्रोफाइल का सेक्शन है ऊपर की साइड, यहाँ पर इस प्रोफाइल के सेक्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस प्रोफाइल के सेक्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड खुल के आएगा और जहां पर आपका नाम लिखा होगा वहीं पर जो है आप एक बार और प्रेस करेंगे। उसके बाद जो है आप स्क्रॉल करके नीचे की साइड आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको ट्रेडिंग एंड, uh, ट्रेडिंग प्रेफरेंसेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो ये ट्रेडिंग प्रेफरेंसेस है आपको यहीं पर काम करना है और आपको क्या करना है कि इस ट्रेडिंग प्रेफरेंसेस को क्लिक करना है। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे आपके सामने वो सारे सेगमेंट्स जो एक्टिवेटेड हैं आपके ट्रेडिंग अकाउंट में वो देखने को मिल जाएगा, जैसे कि NSE equity, BSE equity, mutual funds, future and options. अब आपको क्या करना है, जो फ्यूचर एंड ऑप्शंस में देखिए यहाँ पर ये येस का टिक मार्क लगा हुआ है। अगर ये येस का टिक मार्क लगा हुआ है इसका मतलब ये है कि आपका फ्यूचर एंड ऑप्शंस जो है यहाँ पर एक्टिवेट है। आपको इसे हटाना है तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक सिंपल सा मैसेज आएगा नीचे की साइड। आप देखिए यहाँ पर आ रहा है इनेबलिंग और डिसेबलिंग आ सेगमेंट। अगर आप किसी भी मतलब, अ, फ्यूचर एंड ऑप्शंस के सेगमेंट को इनेबल करना चाहते हैं, डिसेबल करना चाहते हैं, तो आपको करना क्या है, if you wish to update the segment you want to trade in, please write us at support at the rate groww dot in and our support team will help you out. तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो support at the rate groww dot in इस ईमेल आईडी को याद कर लीजिए और या फिर आप नोट डाउन कर लीजिए support at the rate groww dot in. आपको क्या करना है, इस ईमेल आईडी पे एक मेल करना है। परेशान मत होइए, मेल करने का नाम सुनते ही बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं कि मेल करना पड़ेगा यार कैसे होगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बहुत आसान है। आपको बताते करना क्या, लिखना क्या है। तो आपको इस पर ओके कर दीजिए। उसके बाद जो है अपने Groww के एप्लीकेशन को बंद कर दीजिए।
और आपके सामने जो है फिर इस तरीके का एक मेल जो है देखना है, आपको टाइप करना है। तो आपके लिए क्या करेंगे, अपने जीमेल अकाउंट में आइए और उसी अकाउंट से मेल कीजिए जिस अकाउंट का ईमेल आईडी आप यूज़ कर रहे हैं। Groww में जिस ईमेल आईडी को आप यूज़ कर रहे हैं सेम उसी ईमेल आईडी पे आप आ जाइए, कंपोज पे जाइए, एक मेल टाइप कीजिए। कंपोज पे जाकर आपको क्या करना है, सीधे यहाँ पर देखिए लेफ्ट साइड पे कंपोज का ऑप्शन आ रहा है, आपको इस कंपोज वाले ऑप्शन पे जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही जो है आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल सा यहाँ पर एक मेल करना पड़ेगा। तो कंपोज पे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरीके का आइकन खुल के आ जाएगा, डैशबोर्ड। यहाँ पर आपको लिखना है सपोर्ट, जैसे यहाँ पर है ना, यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, सपोर्ट। तो यहाँ पर आप सिंपल सी बात है, आपको याद अगर करना है तो याद भी कर लीजिए, कोई बड़ी चीज़ तो नहीं है ये। S U double P O R T support, O R T support at the rate G R O W W dot in, आपने ये लिख लिया। और उसके बाद जो है यहाँ पर जो सब्जेक्ट है यहाँ पर आप क्या डालेंगे, f&o। आप ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर एफ और ये जो एंड वाला निशान है एंड और ओ, आप ये भी लिख सकते हैं। ठीक है, आपने ये सब्जेक्ट में डाल दिया। उसके बाद यहाँ पर आपको सिर्फ लिखना है dear team please deactivate my F N O segment, बस इतना लिख दीजिए। उसके बाद आप लिख दीजिए थैंक्स एंड रिगार्ड्स, बस हो गया। आप इसको क्या कीजिए, यहाँ से सेंड का ऑप्शन है, सेंड पे क्लिक कर दीजिए और ये ईमेल जो है सिंपली Groww के वहाँ चला जाएगा। और उसके बाद जो है आपको एक बैक ईमेल आ जाएगा, जैसा हमने ऑलरेडी ईमेल कर दिया है। जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने जो है एक ईमेल भेजा था, dear team please deactivate my F N O segment, thanks and regards. ठीक है, और यहाँ पर जो है अब देखिए एक ईमेल उनकी तरफ से आ गया, ये लिखा हुआ है dear customer thank you for reaching reaching out to us, we wanted to let you know that we have received your request and we have created a support ticket. और उसके बाद क्या होगा कि ये जो है rest assured our team is working diligently, और यहाँ पर हो सकता है कि ये आपको कॉल भी करें और कॉल करके आपसे कंफर्म करें कि भाई आप अपना uh, जो सेगमेंट है डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, क्यों करना चाहते हैं, आप बता दीजिए कि भाई मुझे दिलचस्पी नहीं है और मैं डीएक्टिवेट करना चाहता हूँ, बस इतनी सी बात है। उसके बाद जो आपका वहाँ से सेगमेंट डीएक्टिवेट यहाँ पर कर दिया जाएगा। तो इतना ही आसान काम है और इस तरीके से जो है आप अपना Groww का जो f&o है उसे आसानी से डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो ये तरीका कैसा लगा नीचे comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर यह वीडियो आपको हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। अपने फ्रेंड के साथ जो भी f&o deactivate करना चाहते हैं Groww के अकाउंट का, उनके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिए, उनको भी हेल्प हो जाएगी। और अगर आप इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप सिंपली जो है ज्वाइन नाउ बटन पर क्लिक करके चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, और उसके साथ ही जो है आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ज़रूर ऑन कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, थैंक यू सो मच.